दोस्तों, आज की इस वीडियो में भारत की प्रमुख वन्य जीव संरक्षण परियोजना यानी India's major wild life conservation project, तो जानेंगे हम 10 ऐसी परियोजनाएँ जो एग्जाम में एनवायरनमेंट में बहुत ही ज्यादा ट्रेंड करती हैं। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD exam study platform में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। एक कलम उठाइए और यह 10 परियोजनाएँ फटाफट नोट कर लीजिएगा। जो याद रखिएगा, यहां पर क्या है ना, यहां पर परियोजनाओं से क्वेश्चंस इस तरीके से बनते हैं, कहता है ये परियोजना कब आई है, सन पूछ लेता है और किस जिले से स्टार्ट हुई है, ठीक है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से 2 से 3 क्वेश्चंस बनते हैं, तो फटाफट नोट्स मेंटेन होने चाहिए। तो चलिएगा, यहां पर सबसे पहले जानते हैं कि बाघ परियोजना से संबंधित जो फैक्ट है, हम 4 से 5 ही लाइनें हर परियोजना को देखेंगे और 10 मिनट के अंदर पूरे चैप्टर को हम कंजर्वेशन लाइफ को खत्म कर देते हैं। अब देखिए, प्रोजेक्ट टाइगर एक ऐसा अहम हिस्सा है, एनवायरनमेंट का एक अहम हिस्सा है। कहता है ये बताओ प्रेजेंट टाइम में बाघों की संख्या क्या है, बाघों वाला राज्य किसे कहा जाता है, बाघ परियोजना कब आई है, तो सारी चीजें हम जानेंगे, बाघ दिवस कब है। देखिए, प्रोजेक्ट टाइगर में पहला पॉइंट आपको लिखना है कि 1973 में बाघ परियोजना या प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ हुआ। कभी-कभी ऑप्शंस में 1972 भी आ जाता है, तो परेशान ना हो, ठीक है ना। लेकिन 73 अगर है तो 73 एक्यूरेट आंसर है, क्योंकि 73 ही आपका माना जाता है। एनसीईआरटी क्वेश्चंस की बात करें तो एनसीईआरटी बेस्ड में 1973 यानी 1973 लिखा हुआ है, ठीक है, साफ-साफ। अब देखिए, अगर बात करें 1973 में बाघ परियोजना यानी प्रोजेक्ट टाइगर क्यों आया, इसका रीजन क्या है, क्योंकि उद्देश्य हमारा जो एम था ना, वो बाघों को बचाना। अब भाई अगर हम टाइगर को सेव नहीं करेंगे तो फिर हम क्या करेंगे भाई? अगर जो भी है, जो भी हमारा एनवायरनमेंट का हिस्सा है, वो कहीं ना कहीं बाघ है, शेर है, और ये सारी प्रकृति की चीजें हैं जिनको संरक्षण करना किसकी जिम्मेदारी है, हमारी है। तो हम कहीं ना कहीं ऐसी परियोजनाओं को लाएँगे, सिंपल सी बात है ना। अगर हम बात करें इसके आगे कि बाघ दिवस हम कब मनाते हैं, तो बाघ दिवस हम मनाते हैं 29 जुलाई को। मैंने कई बार आपसे चर्चित, अ, जो है चर्चा इसकी की है अपने जीके वाली क्लास में, जिसमें हर बच्चे को पता है। अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं, कोई भी बच्चा पहली बार, कोई बहन कोई भाई पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपको शिक्षक और शिक्षिका ही बनाते हैं मिलियंस, लाखों परिवारों में। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे के पॉइंट। आगे का पॉइंट ये कहता है कि ये बताओ कि केंद्र सरकार ने यहां पर ये किस तरीके से बताया है कि प्रेजेंट टाइम में बाघों की संख्या क्या है और टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है। तो समझिएगा, अब यहां पर दो पॉइंट आपको याद रखने हैं कि बाघ परियोजना का आरंभ हुआ था 1973 में, लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, यह सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रायोजित क्या है, परियोजना है। अब कई बार बच्चों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताओ कि जो प्रोजेक्ट टाइगर लाया गया था वो स्टेट गवर्नमेंट का हिस्सा है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा है। तो याद रखिएगा यह सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा है और यह सेंट्रल का है तो सेंट्रल ही आंसर लगेगा, केंद्र सरकार ही आंसर लगेगा, इसमें राज्य सरकार का कोई भी जोर नहीं है, यह बात ध्यान रखना है। क्लियर है? अब बात करते हैं कि एक रिपोर्ट आई थी 2018 में जो अभी तक मानी जा रही है। 2020 में अभी संख्या 50 और बढ़ चुकी है, लेकिन एग्जाम में आपके ऑप्शंस मिलेगा कि पूछेगा कि ये बताओ वर्तमान में बाघों की संख्या क्या है, तो उनतीस है। फिलहाल इसमें 50 संख्या और बढ़ चुकी है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चंस के ऑप्शन में उनतीस सौ सड़सठ, क्योंकि डेटा एनसीईआरटी वाला पूछा जाएगा। तो अभी हाल ही में क्या 2018 में क्या हुआ था, एक रिपोर्ट जारी हुई जो उनतीस सौ सड़सठ ये कहता है कि भारत में बाघों की संख्या टाइगर, टाइगर कितने हैं, उनतीस सौ सड़सठ हैं। और याद रखो कि भारत में 70% बाघ पूरे विश्व के पाए जाते हैं, 70% बाघ पूरे विश्व के पाए जाते हैं, ये बात याद रखना है। साथ ही साथ एक चीज और, एक चीज और याद रखो कि ये बताओ कि भारत में एक ऐसा राज्य कौन सा है जो टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है, तो वो है एमपी। एमपी की बात करें तो एमपी में एक रीवा शहर है, रीवा में सफेद बाघ भी आपको मिलते हैं, बघेलखंड में भी बाघ मिलते हैं, और पूरे होल अगर एमपी की बात करें तो यहाँ पर मध्य प्रदेश एक ऐसा इलाका है जो बाघों के लिए टाइगर स्टेट कहा जाता है, यह बात ध्यान रखना है। बाघों में नंबर वन मध्य प्रदेश, वनों में नंबर वन मध्य प्रदेश है ना, सोयाबीन में नंबर वन मध्य प्रदेश। तो इन तीन चीजों को भूलना नहीं है जो एनवायरमेंट में पूछी जाती हैं। अब हम बात करेंगे हाथी परियोजना। हाथी परियोजना को हम कहते हैं एलिफेंट प्रोजेक्ट। कोई समस्या? इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं कि ये बताओ कि हाथी परियोजना जो है किस जिले से स्टार्ट हुई और कब स्टार्ट हुई। एक सन तो पूछा जाता है और एक जिला पूछा जाता है और तीसरा राज्य भी पूछा जा सकता है। तो तीन क्वेश्चन याद कर लो फटाफट, तीन क्वेश्चन याद कर लो फटाफट। एक तो पूछेगा कब, तो आप कहोगे सर उन्नीस सौ बानवे में। कब स्टार्ट करा गया एलिफेंट प्रोजेक्ट भारत ने यहां पर कब लाया? क्योंकि एलिफेंट प्रोजेक्ट इसलिए लाया जाता है कि जब एलिफेंट यानी हाथियों की संख्या में गिरावट आ रही है। बाघ प्रोजेक्ट, टाइगर प्रोजेक्ट कब लाया गया? क्योंकि उनमें कमी आ रही है। जब भी कोई परियोजना लाई जाती है तो उसमें सुधार के लिए चीजें लाई जाती हैं, कराई जाती हैं। तो उन्नीस सौ बानवे में एलिफेंट प्रोजेक्ट आया। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि किस राज्य से स्टार्ट किया गया तो याद रखो कि झारखंड से स्टार्ट किया गया है ना। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि झारखंड के किस जिले से स्टार्ट किया गया तो सिंहभूमि जिले से स्टार्ट किया गया है ना, सिंहभूमि जिले से स्टार्ट किया गया। तीन क्वेश्चन तीन पॉइंट याद रखना है। फिर से मैं बता दे रहा हूं, एग्जैक्ट डेट बता दे रहा हूं। अब देखो हाथी परियोजना क्यों लाया गया। एक्चुअल में क्या हुआ था कि हाथी दांत की अधिक कीमत होने के कारण अवैधानिक रूप से हाथियों का शिकार होने लगा। अब देखो हाथी को शिकार करने के लिए आप देख रहे होगे ये वाला, अगर आप इसका हिस्सा ये देख रहे होगे तो यहाँ पर क्या है, हाथी के दांतों को क्या करा जा रहा था, बाजार में तस्करी के रूप में यहाँ पर बेचा जा रहा था। और यार हाथी दांत जब करोगे तो आप कहोगे कि सिंपल सी बात है कि हाथी की मृत्यु तो होगी होगी। अब देखो काट तो ऊपर से लिया जाता है, जरूरी नहीं मृत्यु हो, लेकिन एक्चुअल में शिकारी लोग उसको मार देते थे। अब शिकारी जब मारेंगे तो हाथी कम होंगे या ज्यादा होंगे? तो सिंपल सी बात यह है कि इसके लिए एक परियोजना लाई गई जिसमें देखरेख हमारा कर्तव्य है, सरकार का कर्तव्य है।
आगे बात करें कि हाथियों की संख्या में भारी गिरावट आने पर 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को झारखंड के सिंहभूमि जिले से इस परियोजना की शुरुआत की गई। ये very very most important question है, एग्जाम में क्वेश्चन ट्रेंड करता है, अच्छी तरीके से इस क्वेश्चन को नोट डाउन करें। क्लियर है? चलें आगे, फटाफट चलेंगे आगे। हम बात करेंगे दोस्तों गिद्ध संरक्षण परियोजना यानी वल्चर कंजर्वेशन प्लान। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में इतना ज्यादा पूछा जाता है कि आप कहोगे सर हमें तो पता ही नहीं, हमें गिद्ध के बारे में बहुत कुछ नॉलेज है, लेकिन आज भी आप कहोगे कि सर गिद्ध के बारे में हमें थोड़ी सी नॉलेज कम थी। अब सुनो, अब देखो गिद्ध परियोजना कब आई, तो इसमें भी बहुत सारे बच्चे लटक जाते हैं। ये तो हर बंदे को पता है कि गिद्ध कैसे खत्म हुआ है, तो डाइक्लोफेनिक जो है दवा थी उस, उससे जो है खत्म हुआ है, ये सबको पता है। अगर हम आपसे बात कर दें, ये बताओ कि गिद्ध संरक्षण विभाग कहां पर है, बहुत सारे बच्चे लटक जाएंगे। तो याद रखिएगा गिद्ध संरक्षण के लिए हरियाणा वन विभाग तथा बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर कब हुए? 2006 में। यह याद रखो कि जो कंजर्वेशन प्लान है यह कब आया है? दो जीरो जीरो छह, दो हजार छह में यहां पर वल्चर कंजर्वेशन प्लान यानी गिद्ध संरक्षण योजना आया। किसके तहत? हरियाणा वन विभाग और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच में जो समझौता हुआ, जो यहां पर सहमति पत्र हुई। क्लियर है? कोई समस्या? अब बात आती है, ये बताओ, हम अगर दो क्वेश्चन पूछें आपसे कि ये बताओ कि गिद्ध अभी वर्तमान में क्यों नहीं दिख रहे हैं, तो आप कहोगे सर गिद्ध इसलिए नहीं दिख रहे हैं क्योंकि इनको डाइक्लोफेनिक दवा के कारण जो इनकी मृत्यु है, वही रीजन क्या रही है, डाइक्लोफेनिक। अब मैं इसके पीछे कहानी आपको बता देता हूं एक सेकेंड में। एक्चुअल में गिद्ध को माना जाता है, तो स्टार में बना के लिख लीजिएगा, गिद्ध को सफाई करता। क्वेश्चन में अगर आ जाए कि एनवायरनमेंट का सफाई करता किसे कहा जाता है, तो यहां पर लिख लियो फटाफट गिद्ध। और दूसरा स्टार बना के लिख लो कि शोधनकर्ता किसे माना जाता है, तो शोधनकर्ता भी क्या है, प्रकृति का शोधनकर्ता भी क्या है, गिद्ध है। ठीक है ना, ये दो पॉइंट हो गए। तो सफाई कर्ता का मतलब यह है दोस्तों, यहां पर इसकी कहानी छुपी हुई है कि जब भी हमारे यहाँ जानवर, भैंस, गाय, बकरी कुछ भी मर जाता था तो हम लोग क्या करते थे, हम लोग कहीं उसको फेंक आते थे, है ना। तो उसमें क्या होता था कि चट से वो भैया क्या कर जाते थे, साफ कर जाते थे। गिद्ध देखा कि भैया कोई मरा हुआ जानवर है, तुरंत फटाफट, एक मिनट नहीं लगता था कि एकदम से खत्म, एकदम से खत्म। और वो एनवायरनमेंट में सड़ता नहीं था। और क्या है, गिद्धों का भी पेट भर जाता था और गिद्ध भी भैया भूखे नहीं रहते थे और प्रकृति भी जो हमारा एनवायरनमेंट है वो भी शुद्ध रहता था, है ना, प्योर रहता था। तो एक्चुअल में क्या हुआ कि जब हमारे जानवर मर रहे थे तो हमने क्या कहा, हमने जो है उनको इंजेक्शन दिया। हमने जब इंजेक्शन दिया तो हमारे जानवर कुछ जो है मर गए। हमारे जानवर जब कुछ मर गए और उन मरे हुए जानवरों के मांस में क्या था, इंजेक्शन था, दवा था, और उसको जब गिद्ध ने खाया तो फिर क्या हुआ, उनकी किडनी पर यानी गिद्ध की किडनी पर इफेक्ट कर गया और गिद्ध की किडनी खराब होने पर उनकी मृत्यु हो गई। रीजन क्या था, उन जानवरों में जो मरे हुए जानवर थे वो डाइक्लोफेनिक दवा थी और दोस्तों उसी के कारण इनकी मृत्यु हुई। आगे हम बात करेंगे कस्तूरी मृग परियोजना यानी मस्क डियर प्रोजेक्ट। अब देखो यहाँ पर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कस्तूरी मृग परियोजना का मतलब यहाँ पर कस्तूरी मृग से एक बहुत बेहद अच्छी खुशबू आती है जिसको आप कहते हो कस्तूरी, है ना। तो यहाँ पर हम जान लेते हैं दो fact. International union for conservation, याद रखिएगा international union for conservation of nature के सहयोग से Uttarakhand, very very most important, Uttarakhand के केदारनाथ अभ्यारण्य, कहाँ है केदारनाथ अभ्यारण्य? उत्तराखंड में, हो सकता है पूछ लिया जाए। 1970 के दशक में इंपॉर्टेंट है, परियोजना शुरू की गई। कौन सी परियोजना? कस्तूरी मृग परियोजना कब शुरू की गई? 1970 में। कहां शुरू की गई? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कहां पर? केदारनाथ अभ्यारण्य। केदारनाथ अभ्यारण्य कहां पर है? उत्तराखंड में है, है ना। किसके सहयोग से? इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन। यह बात याद रखिएगा। और इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन का मतलब क्या है? आईयूसीएन। आईयूसीएन क्या करता है? रेड डेटा बुक जारी करता है। आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ है? आईयूसीएन का मुख्यालय है स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड में कहाँ है? आईयूसीएन का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में ग्लैंड शहर में है। बताओ कितने क्वेश्चन याद करोगे भैया, है ना। आगे हम बात करेंगे दोस्तों कस्तूरी मृग के शिकार, कस्तूरी मृग के लिए शिकारी देवी अभ्यारण्य जो हिमाचल प्रदेश तथा बद्रीनाथ अभ्यारण्य जो उत्तराखंड में है, यह इंपॉर्टेंट है। कल को क्वेश्चन अगर यह आ जाए कि शिकारी देवी अभ्यारण्य कहां पर है, आप आया भी है तो आप आंसर लगाएंगे हिमाचल प्रदेश में। बद्रीनाथ अभ्यारण्य कहां पर है? उत्तराखंड में। किसके लिए प्रसिद्ध है? कस्तूरी मृग परियोजना के लिए प्रसिद्ध है। बताइए कोई समस्या, कोई doubt, any doubt, no doubt. आगे बढ़ेंगे हंगुल परियोजना। अब देखो अगर मैं थोड़ी देर के लिए आपसे ये पूछ दूं, क्या मैं थोड़ी देर के लिए अगर मैं आपसे ये पूछ दूं कि हंगुल परियोजना किस जानवर से संबंधित है, तो बहुत सारे बच्चे जो हमसे पढ़े नहीं हैं वो बिल्कुल डाउट में हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन आज नहीं, देखो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो बिल्कुल ईमानदारी से लाइक कर देना और हर शेर हर शेरनी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम उम्मीद ये करते हैं आपसे कि सिलेक्शन आप लेकर आओ। भले ही आप लाइक सब्सक्राइब ना करो लेकिन सिलेक्शन लेकर आओ। आपके घर में भी क्या होना चाहिए, घर भी आपके रोशन होने चाहिए, घर में भी आपके दीपक जल तो रहा है लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। एक खुशी का जो दीपक होता है ना वो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों अगर बात करें यहां पर पूरी तरीके से एनवायरनमेंट को पढ़ने के लिए अच्छी तरीके से, अगर आपके पास एक भी दिन है तो नीचे आप जाना और नीचे यहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगी, फटाफट पूरा फटाफट एकदम फाड़ डालना और जल्दी से क्या करना है, नोट्स बना लेना है और अपने एग्जाम को पूरे में पूरे नंबर प्राप्त कर लेना है, ठीक है। दस दस मिनट की वीडियोस हैं। अब हंगुल परियोजना क्या है एक्चुअल में? हंगुल परियोजना दोस्तों एक हिरण है। अब क्वेश्चन आता है कि हंगुल परियोजना के हिरण कहां पर, यानी हंगुल हिरण कहां पर पाए जाते हैं, कौन से राज्य में? जम्मू कश्मीर में। यह बात याद रखना है। जम्मू कश्मीर में कहां पर पाए जाते हैं? दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में। अब क्वेश्चन में यहां पर चार पॉइंट, कम से कम चार से पांच पॉइंट लिखना। यूरोपियन रेनडियर प्रजाति का एक हिरण है, हिरण क्या है? हिरण है हंगुल। हंगुल क्या है? हंगुल एक हिरण है। कहां पर पाया जाता है? दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान। अब एक स्टार बना के लिख लो कि दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान, ये क्वेश्चन में बार बार आता है कि दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है, तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन में कल को ये पूछ दिया जाए कि ये बताओ कि हंगुल प्रजाति के हिरण केवल भारत में कहां पर पाए जाते हैं, तो जम्मू कश्मीर में। केवल भारत में ऐसा अभ्यारण्य बताओ जहां पर पाए जाते हैं, तब दाचीग्राम होगा। क्लियर है? हर तरीके से क्वेश्चन बता रहे हैं। इसके संरक्षण के प्रसार हेतु 1970 में हंगुल परियोजना स्टार्ट करी गई। कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। सबसे ज्यादा प्रश्न पिछले बार एग्जाम में यहां से पूछे गए थे कि रेड पांडा प्रोजेक्ट कहां पर जो है कब लागू किया गया और प्रदेश कौन सा है, किस तरीके से परियोजना लाई गई है, ठीक है ना, किसके सहयोग से लाई गई है। अब देखिए रेड पांडा प्रोजेक्ट यानी लाल पांडा परियोजना। अब यहां से दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि कहां स्थित है, ये कहां पर पाए जाते हैं, तो यह पूर्वी हिमालय क्षेत्र में 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। पूर्वी हिमालय का मतलब क्या है? ये भारत है, और भारत की अगर हम बात करें तो ये वाला पूर्वी हिमालय, ये पूर्वी हिमालय, ठीक है, 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में कैंट बियर के नाम से जाना जाता है। और अरुणाचल प्रदेश आप जानते हो कहाँ कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर पड़ता है और ये पूर्वी क्षेत्र है, है ना, पूर्वी क्षेत्र। तो आप सभी जानते हो कि अगर कल को क्वेश्चन आ जाए कि ये बताओ कि कैंट बियर या कैट बियर का दूसरा नाम क्या है, लाल पांडा है। कहाँ पर पाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। लाल पांडा कहाँ पर पाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। कितनी ऊंचाई पर? 1500 से 4000 मीटर ऊंचाई पर। भारत के दक्षिणी भाग में है, पूर्वी भाग में, भारत के पूर्वी भाग में है, हिमाचल का पूर्वी भाग। क्लियर है? इनकी कम होती जा रही जनसंख्या के कारण 1996 में वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट लाल पांडा परियोजना कब लाया गया? 1996 में। प्रकृति विधि के सहयोग से, ठीक है ना, पद्मजा नायडू हिमाचयन जंतु पार्क के लाल पांडा परियोजना की शुरुआत की। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा नहीं गया है लेकिन इसको अंडरलाइन जरूर करें, बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। यहां से क्वेश्चंस लाल पांडा परियोजना से कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला हम पॉइंट आते हैं, एक पॉइंट इसमें भी पूछ लिया जाता है और फिर चलेंगे किस पर, कछुआ संरक्षण, और खत्म करेंगे वीडियो। मणिपुर थामिन परियोजना। अब ये थामिन क्या है दोस्तों? एक्चुअल में क्वेश्चन आता है कि थामिन परियोजना ये है क्या और कब शुरुआत किया गया। लोकटक झील कहां पर है? मणिपुर में है, है ना। इसलिए आप सभी सभी समझ रहे होंगे कि मणिपुर में क्या है, मणिपुर में लोकटक झील है, कोई डाउट नहीं है। दक्षिण पूर्वी भाग में पाए जाने वाले विश्व के इस दुर्लभ स्तनधारी जिसको हम कहते हैं थामिन प्रोजेक्ट, यानी थामिन इसका नाम है। कब लाया गया? 1970 में लाया गया। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे तरीके से इसको याद कर लेना है। अगला पॉइंट है दोस्तों कछुआ परियोजना। कछुआ के बाद बिल्कुल खत्म है वीडियो, टेंशन मत लेना। कछुआ संरक्षण परियोजना यानी टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। अब टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट में क्या है? अब कल को क्वेश्चन यहां पर यह आ जाए कि ये बताओ कि ऑलिव रिडले क्या है। अब ऑप्शंस में बहुत चीजें चीजें हैं, आप स्टार बना के लिख लो फटाफट कि ऑलिव रिडले बराबर कछुआ है, यानी कछुआ।
ऑलिव रिडले कछुआ की प्रजाति है, ऐसे भी लिख सकते हो। तो क्वेश्चन आ चुका है, आप देख सकते हो, यूपी टेट उठा के देख लो, सी टेट उठा के देख लो और रीट एमपी टेट उठा के देख लो, सब में एक एक बार पूछा गया है। क्वेश्चन में आया है कि ऑलिव रिडले क्या है। ऑलिव रिडले कछुआ की प्रजाति है, कहां पर पाया जाता है? उड़ीसा में पाया जाता है, उड़ीसा में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। जिस तरीके से बाघ सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में, हिरण सबसे ज्यादा हंगुल हिरण आपके जम्मू कश्मीर में, ऐसे ही ऑलिव रिडले कछुआ आपका उड़ीसा तट पर पाया जाता है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। कीमती दवाओं में प्रयोग होने के कारण इनकी संख्या में गिरावट हुई, यानी इनको पकड़कर मार दिया जाता था और दवाओं में इसका यूज किया जाता था। इसको देखते हुए उड़ीसा सरकार ने उन्नीस सौ सतासी में, ये उड़ीसा सरकार है, स्टेट गवर्नमेंट ने, है ना, उन्नीस सौ सतासी में कटक जिला, जिला इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, जैसे हाथी परियोजना के लिए झारखंड, झारखंड का सिंहभूमि जिला था। उन्नीस सौ सतासी में कटक जिले में भितरकनिका अभ्यारण्य बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कई बार अकेले ये पूछ लिया गया है कि भितरकनिका अभ्यारण्य कहां पर है, तो आपके ऑप्शन है कर्नाटक, उड़ीसा, केरल, उत्तर प्रदेश। तो यहां पर भितरकनिका अभ्यारण्य कहां पर है? उड़ीसा में है। और याद रखो कौन कौन सा क्वेश्चन है, कछुआ संरक्षण के लिए एक एक क्वेश्चन यहां से बन गया, कहां पर पाया जाता है, एक क्वेश्चन उड़ीसा में बन गया, कब स्टार्ट किया उन्नीस सौ सतासी में, कौन सा जिला कटक जिला में, अभ्यारण्य कौन सा भितरकनिका, है ना। यह बात इंपॉर्टेंट है गाइस, याद रख लेना है। और क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा, परियोजना से पूछा जाएगा तो क्वेश्चन यहीं से आएगा। मेरा मकसद है कि एक या दो वीडियो में नहीं, सिर्फ एक वीडियो में, सिर्फ एक वीडियो में जो भी पढ़ना है वो पूरा पढ़ो, खत्म करो। तो कोई डाउट, एनी डाउट, हर बहन हर भाई का बस एक काम होना चाहिए, सब्सक्राइब और लाइक। वीडियो को लाइक करें और फटाफट जाएं गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। G U R U J I space W O R L D, याद रखिएगा, सर्च करें G U R U J I P D F आने के लिए W O R L D, Guruji world का टेलीग्राम ज्वाइन करें। G O G U R U J I space W O R L D, है ना, वर्ल्ड है, वर्ल्ड है, न कि डब्ल्यू ओ आर डी है। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।